नमस्कार दोस्तों, SG Education YouTube channel पर आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। पिछले वीडियोस पर आपने इतना प्यार दिखाया, उसके लिए दिल से शुक्रिया। आप ऐसे ही प्यार और सपोर्ट दिखाते रहो, मैं आपके लिए ऐसे ही मेहनत करता रहूँगा और शिक्षा से जुड़ी सभी जानकारी सबसे पहले विद प्रूफ पक्की खबर आपके सामने लेकर के आता रहूँगा। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे HSSC की तरफ से बड़ी ब्रेकिंग अपडेट्स निकल करके आ रही है। ग्रुप 1, 2, 56, 57 हरियाणा पुलिस और ग्रुप डी की भर्ती को लेकर के रिजल्ट और ज्वाइनिंग का मुद्दा जो है वो काफ़ी गरमाया हुआ है और एक बड़ी गुड न्यूज़ है दोस्तों आप सभी के लिए। तो वीडियो में पूरी चर्चा करेंगे, तो वीडियो को पूरी देख लेना और वीडियो पर अभी से एक लाइक बनता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की यहाँ पर हम करते हैं शुरुआत। तो सबसे पहले देखिएगा, आज के दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर की कटिंग आपको दिखा रहा हूँ। गुड न्यूज़ मैंने इसलिए बोला था कि आप सभी का तहे दिल से शुक्रिया, आप लोगों ने इतने ज़्यादा ट्वीट किए। हमने आपको बार बार बोला था कि आप जो है नौकरियों के लिए, ज्वाइनिंग के लिए, रिजल्ट के लिए जा कर के ट्वीट करिएगा। तो यहाँ पर देखिएगा, आज के न्यूज़पेपर में कटिंग आई हुई है, उस पर चर्चा करते हैं। तो देखिएगा, हरियाणा में नौकरियों के इच्छुक बेरोजगार युवाओं ने चलाया सोशल मीडिया पर अभियान, 2.11 लाख ने किया ट्वीट। बहुत बहुत धन्यवाद। 2.11 लाख का आंकड़ा काफ़ी बड़ा है दोस्तों, तो आप लोगों ने ट्वीट किया, इसके लिए दिल से शुक्रिया। आप ऐसे ही कोशिश करते रहो, आपकी कोशिश ज़रूर रंग लेकर के आएगी। ठीक है दोस्तों, आगे बात करते हैं ग्रुप नंबर 1, 2, 56, 57 का रिजल्ट घोषित किया जाए। HSSC ने ले ली है परीक्षा, यानी कि इन सब की परीक्षा HSSC ने ले ली है, लेकिन रिजल्ट जो है आचार संहिता लगने के कारण चुनाव आयोग ने रोक दिया है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो रिजल्ट है वो घोषित किया जाए, युवाओं ने ये मांग उठाई है। ठीक है दोस्तों, चलिए डिटेल में बात करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्या कहा गया है। हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने ग्रुप सी पदों की भर्ती प्रक्रिया शुरू की हुई है। ग्रुप नंबर 1, 2, 56, 57 का पेपर ले लिया है। अब तो पुलिस के सिपाही पदों की परीक्षा भी हो चुकी है, मगर चुनाव आयोग के कारण रिजल्ट घोषित करने पर संशय बना हुआ है। हालांकि चयन आयोग ने चुनाव आयोग से अनुमति मांगी है। देखा दोस्तों, यहाँ पर अनुमति मांगी गई है HSSC के द्वारा चुनाव आयोग से। ठीक है दोस्तों, मगर इससे उम्मीदवारों में निराशा है। हरियाणा के बेरोजगार युवाओं ने वीरवार को सोशल मीडिया पर अभियान चलाया। इस अभियान में 2.11 लाख, ठीक है दोस्तों, 2,11,000 जो युवा है उन्होंने ट्वीट किए। युवाओं ने दैनिक सवेरा से आग्रह किया कि उनकी समस्या सरकार तक पहुंचाई जाए। क्या कहा दैनिक सवेरा से देखिएगा। और सबसे बड़ा धन्यवाद दैनिक सवेरा को भी देना चाहेंगे जो इन्होंने इतनी पहल की, क्योंकि इतने न्यूज़पेपर है किसी में मैंने ऐसी कोई कटिंग नहीं देखी इस बारे में, लेकिन दैनिक सवेरा ने युवाओं की मांग उठाई है, युवाओं की जो है यहाँ पर कटिंग डाली है, तो ये कहीं ना कहीं काबिल तारीफ, सराहने के तारीफ, सराहने के लायक है दोस्तों दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर को। ठीक है दोस्तों, तो सुरेंद्र धीमान जी हमेशा अच्छा काम करते हैं युवाओं के लिए। आगे देखिएगा, दैनिक सवेरा को भेजे मैसेज में युवाओं ने यह लिखा, 31 मई 2024 को हरियाणा और पंजाब उच्च न्यायालय के फैसले अनुसार भर्तियों की री एडवर्टाइजमेंट कर 6 महीने में भर्ती प्रक्रिया पूर्ण करने का आदेश पारित किया गया था। आपको पता है दोस्तों, 31 मई 2024 को हाई कोर्ट जो है उसने फैसला दिया कि जो भी भर्तियां चल रही है उनको री एडवर्टाइजमेंट करें और छः महीने के अंदर अंदर उनको पूरा किया जाना चाहिए। ठीक है दोस्तों, परिणाम स्वरूप आयोग ने री एडवर्टाइजमेंट जारी कर ग्रुप 1, 2, 56, 57 पुलिस सिपाही पद की लिखित परीक्षा आयोजित कर ली। जब भर्ती प्रक्रिया अपने अंतिम चरण में ही थी कि सोलह सद-, सोलह अगस्त को चुनाव आयोग ने हरियाणा में चुनाव की घोषणा कर दी। 16 अगस्त को क्या हुआ कि चुनाव की घोषणा कर दी एग्जाम होते ही। ठीक है दोस्तों, यानी एग्जाम कुछ के हुए थे, कुछ बाकी भी पड़े थे। अब सरकार आदर्श चुनाव आचार संहिता का बहाना बनाकर 5 साल से लंबित भर्तियों से पल्ला झाड़ना चाहती है, मगर इन भर्तियों पर मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट का भी कोई प्रभाव हाई कोर्ट के फैसले के कारण नहीं पड़ेगा। तो ये कहा जा रहा है कि जब हाई कोर्ट ने फैसला दे रखा है कि 31 मई 2024 को एक फैसला दिया था कि 6 महीने के अंदर अंदर आपको ये भर्ती पूरी करनी है, जब हाई कोर्ट के फैसले से ऊपर जो आचार संहिता यहाँ पर नहीं बताई जा रही, तो इसलिए कह रहे हैं कि 6 महीने के अंदर का समय दिया था, तो 6 महीने में अभी भी 2 महीने बाकी है, 4 ही महीने का समय हुआ, तो 2 महीने के अंदर अंदर जो है रिजल्ट घोषित करके ज्वाइनिंग दी जा सकती है। ठीक है दोस्तों, ये यहाँ पर कहा जा रहा है। आ, सरकार विपक्ष पर भर्ती रोकने का ठीकरा फोड़कर अपना पल्ला झाड़ रही है। यानी कि बार बार जो है बीजेपी की तरफ से एक बात कही जा रही है कि भर्ती रोको गैंग ने ये सब किया है, भर्ती रोको गैंग ने ये किया है, तो वे कांग्रेस पर सीधा जो है निशाना साध रहे हैं, तो अपना पल्ला ये कह करके झाड़ रहे हैं, ये कहा जा रहा है। हरियाणा में बेरोजगारी वैसे ही देश में पहले स्थान पर है, यानी देश में जितने भी राज्य हैं ना उन सब में हरियाणा जो है वो एक नंबर पर है दोस्तों। बेरोजगारी के मामले में, भर्तियों के मामले में एक नंबर पर है कि भर्तियां नहीं हुई है और बेरोजगारी भी सबसे ज़्यादा है हरियाणा में। आगे देखिएगा, और हरियाणा को बेरोजगार रखने में सरकार भी पूर्ण भागीदारी बनी हुई है। हरियाणा के मुख्य निर्वाचन अधिकारी पंकज अग्रवाल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कह चुके हैं कि इन भर्तियों पर कोई रोक नहीं है। यानी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, क्वेश्चन पूछा गया था दैनिक सवेरा के द्वारा ही, तो जब पंकज अग्रवाल है उन्होंने यही कहा था कि इन भर्तियों पर कोई रोक नहीं है, इनके रिजल्ट जारी करके ज्वाइनिंग दी जा सकती है। ठीक है दोस्तों, ये बड़ा आदेश वहाँ पर दिया गया था। आगे देखिए, कुछ भर्तियाँ तो 12 साल से लंबित है। युवा बेरोजगार युवा बेरोजगारों ने दावा किया है कि कुछ भर्तियां तो 12 साल से लंबित है, क्योंकि इसमें से कुछ भर्तियां जैसे ग्राम सचिव, पटवारी जैसे पदों की भर्ती तो 12 साल से लंबित है, यानी भर्ती हुई नहीं है 12 साल से। ये पद कई बार विज्ञापित हुए, कई बार भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई है, मगर किसी न किसी कारण ये पद वापस ले लिए जाते हैं। यानी बार बार जो है आपको पता है, ग्राम सचिव हो गया, जैसे पटवारी हो गया, इनके पद बार बार निकाली गई थी भर्तियां, लेकिन बार बार कोई ना कोई कारण से इनके पद फिर वापस ले लिए जाते हैं। अभी इन पदों के लिए भर्ती के लिए पेपर हो चुके हैं। पिछले 12 साल से लंबित होने के कारण हरियाणा के बेरोजगार युवा प्रदेश सरकार के भर्तियों के प्रति ढीले रवैये से परेशान है। यानी कि 12 साल से पटवारी और ग्राम सचिव की भर्ती हो नहीं रही है, बार बार सिर्फ है यहाँ पर जो है एडवर्टाइजमेंट आती है, फिर वापस ले लिया जाता है फैसला। ठीक है दोस्तों, बार बार अधिकारियों से मीटिंग में धरने प्रदर्शन करने के बावजूद हमें सरकार से कोई संतोषजनक उत्तर नहीं मिला हुआ और इन सब घटनाक्रम से हताश और निराश होकर हरियाणा का युवा कठोर फैसला लेने के लिए मजबूर है, क्योंकि सरकार जिस तरह से रुख अपना रही है उससे युवा बिल्कुल भी संतुष्ट नहीं है। अगर हमारी ये मांगें पूरी नहीं हुई तो युवाओं के दम पर ही 2019 में सरकार ने वापसी की थी, लेकिन इस बार सरकार द्वारा युवाओं की इतनी अनदेखी सरकार को भारी पड़ सकती है। इसलिए इन सभी परिस्थितियों को देखते हुए हरियाणा के बेरोजगारों ने इक्कीस इकतीस अगस्त, याद रहे दोस्तों 31 अगस्त, और आज जब मैं वीडियो शूट कर रहा हूं तब हो चुका है 30 अगस्त, ठीक है दोस्तों, यानी कि 31 अगस्त का यहाँ पर हवाला दिया जा रहा है। तो 31 अगस्त को आर पार की लड़ाई है तो रोहतक में अनिश्चितकालीन धरने का ऐलान किया है, यानी कि धरना होगा 31 अगस्त को। सभी युवा को वहाँ पर पहुँचना है 31 अगस्त को, डेट याद रखना। और एकदम शांतिपूर्वक धरना होगा दोस्तों, किसी तरीका हू हल्लड़ नहीं करना है, क्योंकि आपको पता है आचार संहिता चल रही है और आचार संहिता में कुछ इस तरीके से इकट्ठा होना और गलत एक्टिविटी करना काफ़ी गलत साबित हो सकता है। और उससे ऐसा भी हो सकता है कि कई जो युवा है वो कंप्लीट भी कर चुके हैं, एग्ज़ाम क्लियर कर चुके हैं, उनका सिलेक्शन प्रोसेस भी चल रहा है, लेकिन उन पर किसी तरीके का अगर केस हो जाता है ना तो फिर उनमें दिक्कत आएगी। तो इसलिए आप जाइएगा, ज़रूर जाइएगा हंड्रेड परसेंट इकतीस अगस्त को, क्योंकि ये जो आप मांग है ये गलत नहीं है, बिल्कुल सही मांग है, क्योंकि भर्तियां हुई नहीं है, सिर्फ एग्ज़ाम हुए हैं, लंबे समय से हरियाणा में भर्तियां नहीं देखने को मिल रही, इसलिए आपका हक बनता है, आप जाइएगा, ज़रूर जाइएगा इकतीस अगस्त को, लेकिन शांतिपूर्वक जो है आपको धरना करना है, ये बात हमेशा माइंड में याद रखिएगा। कुछ पदों की भर्ती प्रक्रिया का यह हाल है। ग्राम सचिव 9 जनवरी 2021, सीईटी पाँच स्लैश छः नवंबर दो हज़ार बाईस, ग्रुप सत्तावन नंबर छः अगस्त दो हज़ार तेईस, ग्रुप छप्पन, ठीक है दोस्तों, सात अगस्त दो हज़ार तेईस, ग्रुप छप्पन सत्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस, ग्रुप सत्तावन अठारह अगस्त दो हज़ार चौबीस, ग्रुप एक अठारह आठ अगस्त दो हज़ार चौबीस, ग्रुप दो नौ अगस्त 2024 को परीक्षा हुई थी। यानी कि इन सब की परीक्षा हो चुकी है, यहाँ पर आप देख सकते हैं सभी के ग्रुप बता दिए गए और परीक्षा की डेट वगैरह सब कुछ बता दी गई है, लेकिन इनका रिजल्ट आना है, ज्वाइनिंग देनी बाकी है, तो इसलिए जो है युवाओं में काफ़ी रोष है। और 31 अगस्त को जो है यहाँ पर रोहतक में जो युवा है वो अपना धरना करेंगे, जो कि शांतिपूर्वक होगा दोस्तों, क्योंकि आचार संहिता चल रही है, कानूनी व्यवस्था कुछ नहीं कर पाएगी, आपको कोई भी पार्टी कुछ नहीं कर पाएगी, इसलिए आपको अपना भी देखना है, युवाओं का भविष्य भी देखना है और अपनी मांगें भी रखनी है और मांगों को मनवाना भी है, लेकिन अच्छे तरीके से, ठीक है दोस्तों, ये ध्यान रहे, बार बार यही बोल रहा हूँ। तो अनेक यूट्यूब चैनल होंगे जो आपको बोलेंगे कि आप जाओ, ये करो, वो करो, तो मैं यहाँ पर यही कहूँगा कि आप जाइए ज़रूर इकतीस अगस्त को, लेकिन साथ ही ये ज़रूर कहूँगा कि शांतिपूर्वक धरना करना है, ठीक है दोस्तों, क्योंकि आपकी लाइफ का सवाल है, हम नहीं चाहते किसी तरीके का केस आप पर ठुक जाए और फिर आती हुई भर्ती भी आपको ना मिल पाए, ठीक है दोस्तों।
तो चैनल को आप ना सब्सक्राइब करके रख लो, क्योंकि इस चैनल पर इस तरीके की शिक्षा से जुड़ी सभी जानकारी लेकर के मैं आता रहता हूं। और ये चैनल सिर्फ और सिर्फ मिडिल क्लास जो गरीब बच्चे हैं उनके घरों में सरकारी नौकरी आए, सिर्फ इस उद्देश्य से बनाया गया है। और मैं इस चैनल पर जो भी अपडेट होती है शिक्षा से जुड़ी हुई विद प्रूफ पक्की खबर आपके सामने हमेशा हर रोज़ लेकर के आता रहता हूँ। इसलिए एक ही बात कहता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन जरूर दबा लीजिए। नी-, नीचे लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है और इस चीज़ की मैं गारंटी देता हूँ शिक्षा से जुड़ी सभी अपडेट सबसे पहले विद प्रूफ पक्की खबर आपको मिलती रहेगी। मिलते हैं अगले वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।